हाई सब नमस्कार कैसे यहां सब आई होप आप सब अच्छे होंगे तो यहां पर बहुत सा रेक्ष्णाल लगातार हम से पूछ रहे थे कि सर क्या 2023 के अंदर तीन बार हम इनेट का एक्जाम देखनों को मिले एक तो होई चुका फरवरी मार्च में दूसरा होगा जून 2023 में और तीसरा होगा दिसंबर 2023 में कुछ परने कायना है कि सर जून 2023 का नेट के एक्जाम का एक्जाम का एप्लिकेशन फोम आखिर हमे कब देखनों मिलेगा ऐसे ही बहुत सारे छोड़े-छोड़े डाउट्स तो आज इस वीडियो के अंदर वो सारी बातों के बारे में हम डि तक एगा क्योंकि नेट एक्जाम की तयारी में जो सबसे खास चीज होती है वो होती है और गनाइस तरीके से हर चीज का एक ही जगाँ पर मिलना तो इस एप्लिकेशन के माद्दे हम से सारी चीज हमने और नाइस करके एक ही जगाँ पर आपको दी है और फ्री ओफ कोस्ट सबसे इंपोर्टन क्या होते हैं प्रीवेस एर कोश्चन पेपर होते हैं डियर प्रीवेस एर के कोश्चन पेपर फ्री ओफ कोस्ट एप्लिकेशन पर दे दिया हमने MCQs जो की आपके लिए मोस्ट इंपोर्टन होते हैं प्रीवेस एर वाले MCQs भी दे रखे हैं और जो मोस्ट इंपोर्टन MCQs हैं वो भी यहाँ पर आपको फ्री ओफ कोस्ट दे रखे हैं तो एक्जाम जैसा इंटरफेस भी हमने वहाँ पर आपको दे रखा है फ्री में आपको बहुत सारी इकलासिद वहाँ पर प्रवाइड करवार किये फ्री में नोट्स भी दे रखे हैं जी तो इतना सब कुछ हमने एक ही जंगा पर एप्लिकेशन पर आपको प्रवाइड कर खरवाना जाता हूँ अभी जो आपका लास्ट एक्जाम हुआ था उसका रिजल्ट आयठा पाच नवंबर पांच नवंबर को दिया पांच अब ही आपका भी रिजल्ट आया inch- ko तो पांच उसके बाद में इन्होंने क्या किया दो तिन दिनों में जब खतम होगी सीमा फिर देखा गयार कम बच्चों ने भरा होगा यार जो भी है 21 से 23 जनवरी का और समय दे दिया कहते हैं लो इसमें और फोर्म बर लो 21 से 23 तरीक एक्स्टेंड करती थी और 21 से 23 में जिसने अपना अप्लिकेशन फोर्म बरा था उसको क्रेक्शन विंडो नहीं दी थी जिनोंने 29 से 17 तक बरा था उनको यहां पर क्रेक्शन विंडो दे दी थी 18 से 20 तरीक तक कीश तरीके की क्रेक्शन विंडो यहां पर दी गई खेर यह तो गई पुरानी बात इससे पहले की और साल देखना पड़ेगा थोड़ा सा समझ में आएगा हमारे को अच्छे तरीक तो इससे पहले जो था वो 19 फरवरी को रिजल्ट आये था डियर, 19 फरवरी दो जरबाइस, यह दो जरबाइस की बात है, यह भी दो जरबाइस क का टाइम दिया था, सबसे खास बात पते क्या थी, यहां पर खास तोर पे अनाउंस कर रखा था, कि यह जो एक्जाम है वो जून में होगा जी, यह खास तोर पे अनाउंस किया गया था, किस के दोरा, UGC के चेर्मेन दोरा, कब अनाउंस किया गया था, 10 अपरेल को इन्हो डेट इसकी कर दी गई थी वो अलग बात है कि अप्रेल में एक्जाम हुआ नहीं था यह एक्टूबर तक हीच के तलग है था आप सभी जानते ही होंगे जिनको नहीं बता वो मैंने आपर आपको बता दिया है अभी क्या कंडिशन बन रही है अभी आप लोगों का जो रिजल कि अप्लिकेशन फोर्म आपके अब से देखने को मिलेंगे 13 मई तक पर इंपोर्टन चीज है कि यूजी सी के चेर्में साब ने ठानी लिया कि हम तो एक्जाम जून में ही करवाएंगे जी जून में ही करवाएंगे एक्जाम तो उस हिसाब से यहाँ पर अगर देखा जादा 30 अपरेल तक जो है न वो आपको आपके अप्लिकेशन फोर्म मिल जाने चाहिए क्योंकि जब यह 30 अपरेल को यह आया था तो उस वक्त में इन्हों ने बताया नहीं था कि हम एक्जाम को आगे एक्स्टेंड कर देंगे उस वक्त में इन्होंने इंप्रमेशन बुल आप सभी की बहतर तैयारी के लिडियर मोस्ट प्रोवेबल है और मैं भी इस चीज के पक्षदर हूँ कि एक्जाम जो है वो दो महीने में होना ही होना चाहिए क्योंकि बहुत सारे स्टुन ऐसे हैं जो कि जेरफ को अपलाई करनी के एज लिमिट क्रोस कर जाएंगे तो ऐस वो आपको यहाँ पर दिया गया बिल्कुल मिनिमल फीस पे कंप्लीट पैकेज यहाँ पर आपको दिया गया है कोमर्स का 2999 के अंदर यहाँ पर आपको देशनों को मिल जाएगा पेपर वन अगर आप जोइन करना चाहते हैं तो वो भी 2999 के अंदर है और अगर आपका सिरके कोशन को भी डिसकस किया गया है टोपिक को थोरोली समझाया गया है लाइव लेक्चर ले गए हैं अभी करंट बैच के वो सब यहाँ पर है और लाइव लेक्चर और भी लगेंगे इसके अंदर तो आप इसको जोइन किजेगा जो भी डाउट्स वे रहा हूं उन सब के लिए भी शेशन लगाया गया है उन सब को भी आप देख सकते हैं और आपके जो भी डाउट आएं वो भी आप 24-7 पूछ सकते हैं कोई दिकत नहीं है और अगर आपको यह तो हो गए दो-दो महीने वाले डियर कि अगर आप दो मेने क्योंकि दो महीने बाद जून आ जा जाता हूं तो वो 2799 के अंदर आप जोइन कर सकते हैं अगले महीने के लिए इसकी फीस 499 हो जाएगी तो मेरा तो यहीं कहना है कि दो मीने का इकठा कर लो कि तो जाला ठीक रहेगा काफी बेनिफिशल आपको एक ही जगा पर सारी चाहीं मिल जाएगी और आप इसका तक आ गए तो तो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है तीस अपरेल तक का इंतजार आप करो तीस अपरेल से लेट हो जाएगा तो फिर चांसी बहुत मुश्किल है क्योंकि यहां पर आपको जब 17 जनवरी और यह बता दिया था उसके बाद में यह एक्जाम आपका कब हो है आप जानते हैं नमबर दोजारबाईस वाला नमबर दोजारबाईस के बाद में इन्होंने 17 जनवरी के बाद से 21 से 23 फरविद्ध कर दिया और उसके एक महीने बाद जाके एक्जाम लिया था तो 30 से अपरेल से शुरू करके अगर यह जल्दबाजी करते हुए भी 15 दिन द दिना है तो एंडिंग डेट जी 30 फरविद्ध से लेट किया तो फिर जून में मुश्किल हो जाएगा एक्जाम इंपोसिबल के लगबग यह आप मालो बट जूदिसी चेर्मैन साब अपनी बात को जरूर रखेंगे मुझे ऐसा पूरा यकीन है और जेरफ की एज लिमिट वीडियो को लाइज जुरूर कर दिजेगा शेर भी किजेगा जार जार शूमिन तक इस वीडियो को पहुंचाहिएगा ताकि वो भी हर आस्पेक्ट को यहां पर समझ सकें और पता लगा सकें कि किस तरह से उनको इस बारतायारी करने हैं और कैसे उनके अप्लिकिस्टों आ